Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है तो Sociology का पेपर लेके आए, जिसमें मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है आपसे पूछता है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में अंतर बता दो, आपसे पूछेगा। और बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट ये शॉर्ट में आपसे क्वेश्चन पूछता है कि मानव शास्त्र और समाजशास्त्र में आपको अंतर बताना है। और कभी भी ये क्वेश्चन आ जाए तो आप सिंपल तरीके से, जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ इस तरीके से पेपर में करके आना है। आपको कुछ भी हो जाए आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, आप इस तरीके से ही करके आना है इस क्वेश्चन को जब भी आए, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो करने का तरीका होगा वो होगा समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में, में अंतर आपको बताना है, क्या होता है अंतर, ठीक है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे बेटा, क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, इसका आंसर क्या रहने वाला। देखो इस प्रकार से हम इसको पढ़ेंगे और समझेंगे, लास्ट तक वीडियो बने रहना। अब आपने हमारा यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना और दोस्तों को शेयर कर देना। देखो आप किस तरीके से पढ़ाई कर रहे हो मुझे पता नहीं, लेकिन आज के बाद आप इस क्वेश्चन को ऐसे पढ़ोगे और सिंपल तरीके से याद करोगे, ठीक है। देखो समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में अंतर को, देखो अंतर को निम्न प्रकार से स्पष्ट कर सकते हैं। अब इस प्रकार से हेडिंग डालेंगे कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र के अंतर को इस, इस प्रकार से प्रकट किया जा सकता है। नंबर एक पॉइंट डालेंगे। अब एक पॉइंट डालेंगे तो लिखेंगे समाजशास्त्र, एक पॉइंट डालेंगे और इसमें लिखेंगे समाजशास्त्र का संबंध वर्तमान जटिल और सभ्य समाज से है, जो सभ्य समाज होता है उससे है, जबकि मानव शास्त्र सरल और सरल से है और आदिम से है, आदिम समाजों के अध्ययन से संबंधित है। अब देखो मानव, आप तो इतना ऐसे नहीं लिखेंगे, लिखने का तरीका क्या होगा मैं आपको बता रहा हूं, सिंपल तरीका बता रहा हूं। लिखोगे कैसे आप इसको पूरा मत लिखना, अब मैं जो अंडरलाइन कर रहा हूं उस तरीके से याद करना। इसमें लिखा है तो उसका फर्क नहीं है। देखो यहां लिखेंगे समाजशास्त्र का संबंध वर्तमान जटिल समाज से है, इसको छोड़ देना, ठीक है। उसके बाद लिखना जबकि मानव सरल और आदिम समाज के अध्ययन से है, अध्ययन से है, संबंधित है, ये छोड़ देना, ठीक है। पॉइंट ऐसे लिखेंगे कि समाजशास्त्र का अध्ययन वर्तमान जटिल समाज से है, जबकि मानव शास्त्र का संबंध सरल और आदिम समाजों के अध्ययन से है, ठीक है। पूरा पॉइंट हो गया। अब आपको सिंपल तरीके से बता रहा हूं शॉर्ट में, बिल्कुल ऐसे याद करेंगे तो आपको याद हो जाएगा आसानी से। उसके बाद में दूसरा पॉइंट डालेंगे, यहां कह रहा है दोनों का अध्ययन पद्धति भिन्न होती है, दोनों की जो अध्ययन पद्धति होती है वो भिन्न होती है। इस प्रकार से लिखेंगे जैसे कि समाजशास्त्र अध्ययन में सामाजिक संक्षेपण कह सकते हैं, सर्वक्षेपण और समाज, आ, समाज मिति आदि पद्धतियों का विशेष महत्व है, जबकि जो मानवीय शास्त्र होता है, मानव शास्त्र कह सकते हैं, मानव शास्त्र अध्ययन में सहभागी अवलोकन पद्धति का प्रयोग करता है, ठीक है, प्रयोग करता है, अधिक प्रयोग करता है या प्रयोग करता है, सिंपल लिखता पद्धति का प्रयोग करता है, बस इतना लिखो, छोड़ दो तो छोड़वा रहा हूं बस। उसके बाद में तीसरे पॉइंट को ध्यान देंगे, तीसरा पॉइंट लिखेंगे कि समाजशास्त्र एक विशुद्ध विज्ञान है। समाजशास्त्र कैसी है? एक विशुद्ध विज्ञान है, जबकि मानव शास्त्र एक कैसी है? व्यवहारिक, व्यवहारिक विज्ञान है। कैसी है बेटा? मानव शास्त्र एक व्यवहारिक विज्ञान है और एक जो समाजशास्त्र है वो एक विशुद्ध विज्ञान है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट ये अंतर पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे इस प्रकार से, अब नेक्स्ट पॉइंट में डालेंगे क्या कि मानव शास्त्र भूतकाल से संबंधित है। भूतकाल की मतलब कि पास्ट, पास्ट से संबंधित है। मानव शास्त्र होता है वो पास्ट से संबंधित होता है, पास्ट में क्या हुआ था, पहले क्या हुआ, उससे संबंधित होता है। जबकि जो समाजशास्त्र है वो वर्तमान को समझाने या फिर भविष्य की ओर इंगित करता है। वर्तमान मतलब कि प्रेजेंट और फ्यूचर, प्रेजेंट में क्या चल रहा है और फ्यूचर में क्या आने वाला है, ये समाजशास्त्र हमें बताता है। और बाकी जो मानव शास्त्र होता है वो पास्ट में पीछे क्या हो चुका है, पहले क्या हो चुका है, उसके बारे में बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे नेक्स्ट पॉइंट डालेंगे और लिखेंगे समाजशास्त्र का दृष्टिकोण सामाजिक होता है। समाजशास्त्र का जो दृष्टिकोण होता है वो कैसा होता है? समाजशास्त्र का दृष्टिकोण सामाजिक होता है, जबकि मानव शास्त्र का दृष्टिकोण सांस्कृतिक होता है, क्योंकि मानव शास्त्र का अधिक अध्ययन मानव और संस्कृति की उत्पत्ति और विकास पर होता है। अब यहां बोला गया है, पांचवा पॉइंट को ध्यान से समझेंगे, यह बोला गया है समाजशास्त्र का दृष्टिकोण सामाजिक है। अब देखो, यदि समाजशास्त्र की बात की जाए तो उसका जो दृष्टिकोण होता है वो समाज से रिलेटेड होता है, मतलब कि समाज के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जबकि मानव शास्त्र का दृष्टिकोण कैसा होता है? सांस्कृतिक होता है, मतलब कि संस्कृति के आधार पर होता है। क्योंकि अब क्योंकि मानव शास्त्र का अधिक अध्ययन मानव और सांस्कृतिक मतलब कि संस्कृति पर की उत्पत्ति एवं विकास पर होता है, ठीक है। तो आप इतना भी याद करेंगे, इसके अलावा कुछ और याद करने की जरूरत नहीं है। तो ये था आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए जो पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में के में संबंध क्या होता है आपस में, उसके बारे में देखेंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.